माफिया अतीक अहमत को उमेश पाल अपारन केस में उम्र कैद की सजा भले ही हो गई हो लेकिन माफिया अतीक के गैंग के सदसे अभी भी बेलगाम है उनके रंगदारी के अवय धंदे पर लगाम नहीं लगी है पहले अतीक के गुर्गे असद ने वकील से 10 लाग की रंगदारी मांगी थी जिसकी प्राथमी की करेली थाने में दर्च हुई थी अब एक महिला प्रधान के बेटे ने आरोप लगाया है कि अतीक के दो करीवियों की और से 2 करोड की रंगदारी मांगी गई है और नादेने पर जान से मारने की धंकिती है। पूरा काम चलता है। पीडित प्रधान के बेटे अक्तर ने पुलिस कमिशनर अमिच शर्मा से मुलकात कर शिकायत भी की। वहीं पुलिस अफसरों ने जांच कर उचित कारवाई का अश्वासन दिया है। सर ये मेरी मा जो है दो हजार एकी से प्रधानी की चुनाव लोड़े तो है। प्रधानी के बाद ये उस चुनाव की रंजिस रखते हुए जो है मेरे उपर जानलेवा हमला किया था। जिसमें इन्हों ने लोगे का राड़ों से मारा मेरा हाथ तूड़ गया और उसके बाद मेरे उपर फारिंग भी किरें। किसी तरीके से गावलों ने मुझको बचाया था उसके बाद ये उसी केस में जो प्रक्राणों में जेल चले जाते हैं। जेल से आने के बाद तिर इनका पुराना कारणामेशार रंगदारी जो है ये मुझसे का मैसेस दिलाने लगे। मेरा बहुत नुक्सान हुआ है और ये नुक्सान की भरपाई तुमको करना पड़ेगा। जनकारी के मुताबिक पूरा मुफ्ती के शेखपूर गाउं के प्रधान के बेटे मुहमद अक्तर पर 15 दिन पहले अतीक के गुर्गों ने हमला भी किया था। जिसमें उन्होंने अतीक के करीबी कोशामभी के जैद और उबैद पर मुकतमा दर्ज कराया था। लेकिन उसके बाद भी अतीक के गुर्गे उससे दो करोड के बदले जान बक्षने को कह रहे हैं। बतातें चलें के उमेश पाल हत्याकान के बाद अतीक के तमाम करीबियों और फाइनेंसर पर पुलिस ने शिकन जाकसा है। अतीक को फंडिंग करने वाले कई लोगों की प्रॉपर्टी को बुल्डोजर से धुस्त किया गया है। लेकिन इस सब के बावजूद अतीक के कुछ गुर्गे जो जमानत पर बाहर हैं वो रंगदारी वसूलने का काम कर रहे हैं। अभी दो दिन पहले ही एडवोकेट वकार से जमीन के बद्ले 10 लाक रुपे मांगे गए। और कौशामबी के जैद और उबैद ने प्रधान के बेटे अक्तर से उसकी कई बीगे जमीन पर 2 करोड रुपे की रंगदारी की मांग की है।